Dosto Aaj k video में हम सीखने वाले हैं outdoor light fitting kaise karte hai। जी हाँ दोस्तों, इस video में आपको complete जानकारी देने वाला हूँ किस तरह से पाइपिंग करेंगे, उसके बाद वायर किस तरह से डालेंगे और कहां-कहां पे लाइट को हमें फिटिंग करना है। इस video में आपको complete जानकारी देने वाला हूं। Video को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। अगर आप बीच में स्किप कर देंगे तो आपको knowledge नहीं मिल पाएगा। मेरा नाम है सरवर आलम, welcome back अपना यूट्यूब चैनल sa electricals पे। चलिए video शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं ऊपर हमारा यहाँ पे outdoor light fitting है और जस्ट नीचे दोस्तों हमें सेम हमें, आ, लाइट को फिटिंग करना है। देख सकते हैं ये हमारा आउटडोर लाइट है, ठीक है। अब दोस्तों इसको हमें फिटिंग करना है, यानी लगाना है, installation करना है, connection करना है और इसे जलाना भी है, ठीक है दोस्तों। तो किस तरह से यहाँ पे लगाएंगे देख सकते हैं, ये ऊपर लाइट है ना, उसके जस्ट नीचे हमें लाइट को फिटिंग करना है। ऊपर पहले ही काम हो चुका है, तो देख सकते हैं यहाँ पे पाइपिंग हमने किया है और जंक्शन लगाया है, ठीक है, देख सकते हैं इस तरह से, ठीक है दोस्तों। ब्लैक पाइप नहीं था, लेकिन पार्टी ने बोला कि व्हाइट ही लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अगर ब्लैक पाइप होता तो यहाँ पे ब्लैक ब्लैक पूरा टोटल दिखता। और यहाँ पे जहाँ पे हमारा बीम है, यहाँ पे हम फ्लेक्सिबल पाइप लगा के वायर डालेंगे, ठीक है। तो पाइपिंग हमने ऑलरेडी कर लिया है, देख सकते हैं ऊपर हमारा outdoor light fitting हुआ है, ठीक है। और सेम उससे नीचे हमें करना है, ठीक है, कि दोनों का रिफ्लेक्शन हमारा अच्छा हो। देख सकते हैं इस तरह से पाइपिंग हम कर रहे हैं और जो जंक्शन है हमने अच्छी तरीके से पहले, अ, फिटिंग कर लिया है। उसके बाद दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये जो हमारी लाइट है इस तरह से हमें लगाना यानी फिटिंग करना है, ठीक है। हमारी जो लाइट है ऊपर की तरफ जलेगी, ठीक है, यानी ऊपर हमारा रिफ्लेक्शन आएगा। देख सकते हैं इस तरह से हमें लगाना है। तो दोस्तों बात करें यहाँ पे देख सकते हैं पाइपिंग हो चुकी है। उसके बाद वायर कैसे डालेंगे तो देख सकते हैं दोस्तों हमने पॉलीकेप का वायर लिया है, ठीक है। और दोस्तों किसी भी कंपनी का यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ। ब्लू कलर की जो वायर हम फेस बनाएंगे, ठीक है, और ब्लैक कलर की जो वायर है, ठीक है, अभी हम दिखला रहे हैं। बाकी मटेरियल आप देख सकते हैं गाइस, ये हमारा फ्लेक्सिबल पाइप है, जंक्शन वगैरह हमने यहाँ पे रख लिया है पाइप, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा ब्लैक कलर का वायर और ब्लू कलर का वायर, ब्लैक हमारा न्यूट्रल और ब्लू हमारा फेस बनाएंगे। और दोस्तों ये जो हमारी वायर है ढाई स्क्वायर एम एम की वायर है, ठीक है, पार्टी के डिमांड के अनुसार ये वर्क किया जा रहा है। देख सकते हैं इस तरह से जंक्शन के थ्रू हम वायर डालेंगे और पाइप के अंदर डालेंगे। देख सकते हैं ऊपर हमारा लाइट लगेगा जंक्शन के जस्ट ऊपर, तो वायर हम ऊपर से ही डाल रहे हैं।
तो इस तरह से दोस्तों आप देख पा रहे हो वायर को हमें पाइप के अंदर डाल देना है, यानी लूपिंग करना है, यानी एक ही स्विच से हमारा ये सोलह जो लाइट है वो हमारा एक ही स्विच से ऑपरेट होगा, क्योंकि जलेगा तो एक ही साथ जलेगा, ठीक है। अब दोस्तों देख सकते हैं वायर हमने डाल दिया है और वायर को हमने मेजरिंग कर लिया है, देख सकते हैं, ठीक है। लास्ट तक हम वायर यहाँ पे मेजरिंग कर लिए हैं, थोड़ा बड़ा ही रखे हैं, ठीक है। अब दोस्तों क्या करेंगे कि फ्लेक्सिबल पाइप लेंगे जहाँ पे हमारा बीम है, ठीक है। तो वायर को हम फ्लेक्सिबल पाइप के अंदर डाल देंगे इस प्रकार से, देख सकते हैं। जहाँ जहाँ पे हमारा बीम है वहाँ वहाँ पे हमें फ्लेक्सिबल पाइप लगाना है। तो दोस्तों आप देख पा रहे हैं इस तरह से फ्लेक्सिबल पाइप को पाइप के अंदर डाल देंगे। अब दोस्तों क्या करेंगे कि वायर हमने डाल दिया है और इसकी हमें लूपिंग करना है, यानी वायर को लूपिंग करना है। तो देख सकते हैं इस तरह से जंक्शन के थ्रू हमारा वायर यहाँ पे इस तरह से डालेंगे, थोड़ा बड़ा ही रखेंगे और गांठ मार देंगे, यानी इसको बांध देंगे जिससे कि वायर खींचा ना जाए, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों देख सकते हैं, तो जितना हमारा जंक्शन है सेम उसी प्रकार से वायर की लूपिंग करना है। अब चलिए एक लाइट आपको लगा के दिखलाते हैं। देख सकते हैं गाइज ये हमारा आउटडोर लाइट है और ये वाटर प्रूफ है, देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। इसको हमें फिटिंग करना है तो सिंपल और इजी है, आसानी से आप फिटिंग कर पाएंगे। सबसे पहले तो स्क्रू जो दिया है स्क्रू को हमें ओपन करना है, यानी खोलना है, ठीक है। तो दोनों स्क्रू को हम खोल लेंगे जो ऊपर नीचे हमारा लगा हुआ है। तो
उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं ये जो हमारा लाइट है वो ओपन हो चुका है। अब दोस्तों क्या करेंगे कि वायर का इंसुलेशन हम रिमूव करेंगे, यानी वायर का देख सकते हैं इंसुलेशन हमारा, ठीक है, तो हमें रिमूव कर लेना और इसमें जो हमारी अर्थिंग की वायर है वो अलग हो जाएगी, यानी सेपरेट हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो उसको हम निकाल देंगे, कोई दिक्कत वगैरह नहीं है, देख सकते हैं ये छोटा सा है, ठीक है, इसको हम निकाल देंगे। और दोस्तों अब बाकी हम कनेक्शन आपको करके अभी दिखलाएंगे, फिलहाल चलिए आपको लाइट हम फिटिंग करके दिखलाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों ब्लू कलर की जो वायर है, ठीक है, वायर का इंसुलेशन हम रिमूव कर रहे हैं दोनों का, ठीक है, ब्लू और ब्लैक। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं जो लाइट का हमारा वायर है, दो वायर है, ठीक है, तो इन दोनों वायर का इंसुलेशन हम रिमूव कर लेंगे। इसमें दोस्तों आप न्यूट्रल फेस किसी भी तरफ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिलहाल हम ब्लू वाले वायर में लाइट का जो हमारा रेड वाला वायर है, यानी फेस का वायर है, इसमें हम कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन करने के बाद अच्छी क्वालिटी का आपको टेप लगा देना है, देख पा रहे हैं दोस्तों, तो इस तरह से हम टेप लगा देंगे।
तो एक वायर का कनेक्शन हमने कर लिया है। उसके बाद दोस्तों दूसरी वायर का हम कनेक्शन करेंगे, यानी लाइट का जो हमारा दूसरा वायर है तो न्यूट्रल वाले वायर में अच्छी तरीके से हम कनेक्शन करने के बाद टेप को लगा देंगे। अब दोस्तों इस लाइट की जो हमारी कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुकी है।
उसके बाद दोस्तों इस लाइट को कसने के लिए, ठीक है, हमें एक इंची का काला पेच यूज कर रहे हैं। वायर को अच्छी तरीके से दोस्तों जंक्शन के अंदर हम डाल देंगे और ब्लैक जो स्क्रू है हमारा इससे हम कसने वाले हैं, देख सकते हैं। तो दो हमारा स्क्रू लगेगा और दोनों स्क्रू को लगा के फुल टाइट करेंगे, ठीक है, जिससे कि जो हमारी लाइट है वो हिले ना। अच्छी तरीके से देख सकते हैं लाइट का जो बेस है हमने फिक्स कर लिया है। अब दोस्तों इसका जो हमारा कवर है तो इस तरह से लगाएंगे और स्क्रू जो हमारा ऊपर दिया हुआ है इसको कसने के बाद हमारा फुल टाइट हो जाएगा। अब दोस्तों देख सकते हैं आउटडोर हमारी light fitting हो चुकी है, installation हो चुका है। किस तरह से किया जाता है इस video में आपको मैंने कम्प्लीटली बतलाया है। अब दोस्तों जंक्शन का जो हमारा कवर है कवर लगा देंगे, देख सकते हैं वायर भी नहीं दिख रहा है और हमारा जो आउटडोर लाइट है वो लग चुका है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों हमारा जितना है सेम उसी प्रकार से हमें installation कर लेना है, ठीक है, यानी फिटिंग कर लेना है। अब दोस्तों चलिए फिटिंग तो हमने कर लिया है, उसके बाद दोस्तों हम इसमें सप्लाई देंगे और आपको चेक करके दिखलाएंगे कि जो हमने connection किया है वो सही है कि नहीं। देख सकते हैं वायर हमारा बड़ा है, ठीक है। अब इस बोर्ड में हम दोस्तों टेम्परेरी अभी हम चेक करने वाले हैं। देख सकते हैं सॉकेट में हमने वायर डाला है, स्विच को ऑन कर दिया है। गाइस आप देख सकते हो लाइट हमारी कितनी शानदार तरीके से जल रही है।
नीचे की भी लाइट हमारी जल रही है, इसकी रिफ्लेक्शन गाइज आप देख सकते हो बहुत ही शानदार है। video मैं दोस्तों शाम को शूट कर रहा हूँ, थोड़ा सा अगर और रात होता तो इसका जो लुक है गाइज बहुत ही अच्छा होता। ऊपर की जो लाइट भी जल रही है देख सकते हैं, और नीचे का भी जो हमारी लाइट है जल रही है। रात जैसे ही होगी दोनों का रिफ्लेक्शन बहुत ही गजब आएगा। देख सकते हैं दोस्तों टोटल जो हमारी लाइट है वो जल रही है। दोस्तों video अगर आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ यार video को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। किसी भी तरह का अगर आपके मन में सवाल होगा, सुझाव होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा दोस्तों, मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। सो गाइज आप देख सकते हो कितनी शानदार तरीके से ये जो हमारी लाइटें हैं यानी आउटडोर लाइटें हमारी जल रही है, ठीक है। तो आज की video में इतना ही, मिलते हैं जल्द।